और अब वक्त है देश के अंदर जारी चुनावी हलचल की पड़ताल का। साल के आखिर में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान समेत देश के पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ में मुकाबला सबसे ज्यादा कड़ा माना जा रहा है। छत्तीसगढ़ में बीजेपी और कांग्रेस ने सत्ता पर दावेदारी की जोर आजमाइश तेज कर दी है, लेकिन सवाल यह है कि जनता किसके नाम पर मुहर लगाएगी। ABP NEWS और C- वोटर के सर्वे में जो आंकड़े सामने आए हैं वो सियासी तपिश को और बढ़ाने वाले हैं।
भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ, कंफर्टेबल मेजॉरिटी के साथ सरकार बनाने में सफल होगी।
अब की बार पचहत्तर पार है। अब की बार पचहत्तर पार।
छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव की तारीख अभी तय नहीं है, लेकिन जीत के दावों का दंगल शुरू हो चुका है। लेकिन सवाल है कि जनता के दिल में क्या है। अगर आज चुनाव होते हैं तो फिर सत्ता की सीढ़ी कौन चढ़ेगा? फिर मिलेगा BhupeshBaghel को मौका या फिर बीजेपी लगाएगी चौका? जैसे जैसे चुनाव की घड़ी करीब आ रही है, ये सवाल भी बड़ा हो रहा है। सबसे बड़े opinionpoll के जरिए ABP NEWS ने छत्तीसगढ़ की जनता का ओपिनियन जानने की कोशिश की। ABP NEWS और C- वोटर के सर्वे में जो तथ्य सामने आए हैं वो छत्तीसगढ़ की दोनों बड़ी पार्टियां कांग्रेस और बीजेपी को हैरान कर देंगे। ऐसे तो छत्तीसगढ़ के सियासी समर में मुख्य मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच होना तय है, लेकिन सवाल है कि सबसे बड़ा चेहरा कौन होगा? पीएम और सीएम के रूप में जनता की पहली पसंद कौन है? बासठ फीसद लोगों ने प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को पहली पसंद बताया है, तो वहीं बीस प्रतिशत लोगों ने राहुल गांधी को प्रधानमंत्री का चेहरा बताया है। वहीं छत्तीसगढ़ के सीएम कैंडिडेट के रूप में BhupeshBaghel सबसे आगे दिखाई दे रहे हैं। उनचास फीसद लोगों ने BhupeshBaghel को पहली पसंद बताया है, जबकि चौबीस फीसद लोग रमन सिंह को सीएम की कुर्सी पर देखना चाहते हैं। ये आंकड़े बताते हैं कि छत्तीसगढ़ की सियासत में BhupeshBaghel का चेहरा अहम फैक्टर साबित हो सकता है। ABP NEWS और C- वोटर के सर्वे में सामने आए ये आंकड़े बताते हैं कि भूपेश सरकार के खिलाफ लोगों में ज्यादा नाराजगी नहीं है। बावजूद इसके कांग्रेस का रास्ता आसान नहीं होने वाला। अब देखिए कि अगर आज चुनाव होते हैं तो कांग्रेस और बीजेपी के खाते में कितनी सीट आ सकती हैं। दक्षिणी छत्तीसगढ़ में कुल बारह विधानसभा सीट हैं। यहां अगर आज चुनाव होते हैं तो बीजेपी को दो छह सीट मिल सकती हैं, जबकि कांग्रेस छह दस सीटों पर जीत का परचम फहरा सकती है। अब नॉर्थ रीजन की तस्वीर देखिए, यहां कांग्रेस और बीजेपी में कड़ा मुकाबला है। नॉर्थ रीजन में कुल चौदह सीट हैं। उत्तरी छत्तीसगढ़ में बीजेपी पांच से नौ सीट पर जीत सकती है, वहीं कांग्रेस भी इतनी ही सीट हासिल कर सकती है।
छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा सीट सेंट्रल रीजन में है। यही वो क्षेत्र है जो कि छत्तीसगढ़ की सत्ता का केंद्र भी माना जाता है। सेंट्रल रीजन में कुल चौसठ सीट हैं। यहां बीजेपी को पच्चीस से उनतीस सीट मिल सकती हैं, जबकि कांग्रेस को चौंतीस से अड़तीस सीट मिल सकती हैं। यहां शून्य से दो सीट अन्य के खाते में जा सकती हैं। कुल मिलाकर कहें तो छत्तीसगढ़ में उत्तर से दक्षिण तक कांग्रेस बेहतर स्थिति में है। अब देखिए सभी नब्बे सीटों का आंकड़ा क्या कहता है। विधानसभा चुनाव में बीजेपी को पैंतीस से इकतालीस सीट मिल सकती हैं, जबकि कांग्रेस के हिस्से में अड़तालीस से चौवन सीट आ सकती हैं। यानी अगर आज चुनाव होते हैं तो कांग्रेस बहुमत के साथ सत्ता में वापसी कर सकती है, लेकिन दो हज़ार अठारह विधानसभा चुनाव की तुलना में उसका ग्राफ नीचे गिर सकता है। अब कांग्रेस नेताओं और छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार में शामिल मंत्रियों का तर्क कुछ भी हो, लेकिन सर्वे से साफ है कि छत्तीसगढ़ की चुनावी पिच पर बीजेपी या फिर कांग्रेस, दोनों दलों का रास्ता आसान नहीं है। हालांकि फाइनल फैसला जनता को ही करना है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।